Welcome student to commerce key to success. My name is Teena Malakar. जैसा कि अपना वन topic वन वीडियो की सीरीज चल रही है, तो अपन ने पहले वाली वीडियो में पेंशन पढ़ा था, आज की वीडियो में अपन Gratuity डिस्कस करने वाले हैं। Gratuity को हिंदी में बोलते हैं उपादान, दान बोला जाता है। तो Gratuity आपको पेंशन तो क्या होती है, पीपीएफ फंड में अपन एवरी ईयर पीपीएफ फंड में डालते हैं, तो अपन को जब अपन सेवानिवृत्त रिटायरमेंट होता है तब एंड में आपको क्या मिल जाता है, पेंशन मिल जाता है। लेकिन Gratuity आपका क्या होता है, जब आप पूरे जीवन काल में अपनी पूरे टाइम अपना जो है उस जॉब को देते हो तो उसके बदले में कुछ अमाउंट आपको मिलता है, तो वह क्या कहलाती है, राशि वह जो जो भी राशि मिलती है वह आपका Gratuity कहलाता है। अब Gratuity में क्या होता है, एक तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय आता है और एक आपका नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय आता है। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आप तो हमेशा क्या हो जाएगी, फुल्ली एग्जाम्प्ट। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपके लिए क्या हो जाएगी Gratuity, अगर आपको मिलती है तो फुल्ली क्या हो जाएगी, एग्जाम्प्ट। लेकिन यदि आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपको कौन सा एक्ट लागू होगा, Gratuity Act, या तो आप अप्लाई करते, यदि वह संस्था क्या करती है Gratuity Act 1972 अप्लाई करती है और यदि नहीं करती है, इसके भी क्राइटेरिया है कौन किस कंपनी को आपको मतलब किस कौन सी कंपनी इसको फॉलो करती है और कौन सी कंपनी फॉलो नहीं करती। तो पहले वो पढ़ लेते हैं अपन कि Gratuity Act, सबसे पहले अपन को ये भी तो पता होना चाहिए प्रोविजन से पहले कि Gratuity Act किस पे लागू होता है, Gratuity Act किस पे लागू नहीं होते। जिस भी संस्था में आपके 10 से अधिक कर्मचारी काम करते हैं वहाँ पर आपका Gratuity Act क्या हो जाता है, अप्लाइड हो जाता है। 10 से अधिक क्या होता है, कर्मचारी अगर काम करते हैं या एम्प्लॉय आपके काम करते हैं तो आपको वहाँ पर क्या हो जाता है, Gratuity Act लागू हो जाता है। या आपकी कोई भी जैसे वैधानिक निगम है, कारखाना है, खाने हैं, बागान है, तेल के क्षेत्र है, बंदरगाह है या रेलवे कंपनीज है, तो इन कंपनीज को भी क्या करना पड़ता है, इस Gratuity Act को क्या करना पड़ता है, लागू करना पड़ता है। तो आपको क्वेश्चन में इनसे रिलेटेड अगर ये दे दिए जाते हैं कि अगर आपके कर्मचारी 10 से अधिक है या फिर आपका वैधानिक निगम है, कारखाने है या तेल के क्षेत्र है, बंदरगाह है या रेलवे कंपनीज है, तो वहाँ पर क्या होता है, आपको Gratuity मिलता है और वहाँ पर क्या होता है, सॉरी वहाँ पर क्या होता है, ये Gratuity Act लागू होता है। यानी कहाँ पर Gratuity Act लागू होता है समझ में आ गया। तो आपका Gratuity Act लागू होता है तो क्या आपकी क्राइटेरिया रहेगा, और जब Gratuity Act लागू नहीं होता तब क्या क्राइटेरिया रहता है। तो जब आपका Gratuity Act लागू होता है तो क्या होता है, फर्स्ट आपका होता है एक्चुअल में जो आपको Gratuity मिली वो अमाउंट आ जाएगा। सेकंड मैक्सिमम अमाउंट, इससे एमसीक्यूज भी बन सकता है, अगर आप प्रैक्टिकल करते हो तो भी चीज़ें बनती है कि 20 लाख रुपए तक कि एक तो क्या होता है आपको एक्चुअल में जितनी Gratuity मिल गई वो आ जाएगा 20 लाख। जब आपका क्या होता है Gratuity Act लागू होता है और Gratuity Act लागू नहीं होता तब भी दो चीज़ें तो क्या रहती है, सिमिलर ही रहती है कि आपका एक्चुअल में कितनी Gratuity मिली और मैक्सिमम अमाउंट आपका कितना रहता है, 20 लाख रहता है। लेकिन जब आपका Gratuity Act लागू होता है तो आपका salary of the last month, आपको लास्ट मंथ में जो भी सैलरी मिली, सैलरी में अपन बेसिक सैलरी और डीए ऑलवेज क्या करेंगे, ऐड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 15/26, यानी अपन महीने के कितने दिन लेंगे, 15 दिन, और कितने दिन मानेंगे, 26 दिन मानेंगे एक महीने के अंदर, तो 15/26 लेंगे। और जितने सर्विस पीरियड आपने क्या करा, काम करा, तो उसका क्या दे देंगे, मल्टीप्लाई, उसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपकी क्या आ जाएगी, यहाँ पर ये अमाउंट आ जाएगी।
तो इस सर्विस पीरियड क्यों ले रहे हैं? क्योंकि अब मैंने बोला था Gratuity क्या है आपकी, जैसे जितने भी आपने ईयर पूरे जीवन काल में अपना समय दिया उस जॉब को, तो उसके लिए तुम्हें कुछ राशि मिलती है, तो आपका क्या कहलाता है, Gratuity कहलाता है। तो इसलिए क्या लेते हैं अपन सर्विस पीरियड, जितने भी आपने सर्विस पीरियड काम करा वहाँ से आप क्या कर दोगे, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे और पंद्रह बटा छब्बीस कर दोगे। अब इसमें क्या होता है, सर्विस पीरियड की एक चीज़ मैं अभी बताऊंगी। इसमें सर्विस पीरियड में क्या होता है, जैसे समझो सर्विस पीरियड क्या है आपका, अपन निकाल लेंगे। कोई भी व्यक्ति है उसने क्या कर लिया, दस साल और सात माह किसी भी संस्था में काम करा, तो ये कितने साल इसको कंसिडर करेंगे। यदि आपका Gratuity Act लागू होता है तो उसको क्या करेंगे, दस साल प्लस अगर ये छः माह से अधिक है, छः माह भी है तो भी नहीं लेंगे, छः माह से अधिक होगा तो उसको एक साल कंसिडर करेंगे अपन। क्या करेंगे, अगर आपका Gratuity Act लागू होता है तो जब सर्विस ऑफ पीरियड की कैलकुलेशन करते हैं तो उसमें आपको ध्यान रखना होता है, जैसे कुछ भी ले लो, दस साल जितने भी माह है, छः माह से अधिक होना चाहिए, तो छः माह से अधिक होता होगा तो उसको क्या मान लेंगे, वन ईयर एक्स्ट्रा मान लेंगे। यानी ये कितने साल हो गए, इसको ग्यारह साल मान लेंगे। टोटल कितना मान लिया जाएगा, ये छः साल, छः सॉरी एक साल मान लिया जाएगा सात माह को, एंड टोटल कितने साल हो गए, ग्यारह ईयर। सर्विस पीरियड कितने साल काम करा है वो, ग्यारह साल काम करा है। लेकिन अगर आपका Gratuity Act लागू नहीं होगा तो आपको कितना मानेगा, ओनली अपन को फ्रैक्शंस को नहीं लेना है, इधर माह की कैलकुलेशन नहीं लेनी है। अगर ये बारह माह होंगे तो ही ये कैलकुलेट होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ओनली दस साल मानेंगे, ये ध्यान रखना है इसमें। यहाँ आपको क्या लेना है, जब आपका Gratuity Act लागू नहीं होता तब आपको क्या करना है, एक्चुअल अमाउंट बीस लाख रुपए और आपको एवरेज सैलरी लेनी है। क्या लेनी है आपको, एवरेज सैलरी लेनी है। लास्ट टेन मंथ का जितनी भी सैलरी होती है, सैलरी डीए अगर है, इफ सेवा शर्तों के अनुसार लेना है और आपको कमीशन लेना है, इन तीनों का आपको क्या लेना है, दस साल का जितने भी लास्ट जब आप रिटायर हो रहे हो उससे या जब भी आपको Gratuity मिल रही है तब से लेके दस महीने तक जितनी, जितना भी आपको सैलरी मिली है, डीए मिला है, कमीशन मिला है, उसमें टेन का डिवाइड लेके एवरेज बनाकर पंद्रह दिन का, इसमें पंद्रह दिन मानेंगे, पंद्रह दिन बटा तीस, इसको एक बटा दो भी लिख सकते हैं अपन। और सर्विस पीरियड में मैंने क्या बताया था आपको, इसमें फ्रैक्शन को कैलकुलेट नहीं करते हैं। अगर दस साल बारह माह है तो आप ग्यारह साल ले सकते हो, अगर दस साल छः महीने सात महीने आठ महीने तो भी आपको दस साल ही लेना है। अगर दस साल आपके नौ महीने हैं या दस महीने तो भी आपको कितना लेना है, दस साल लेना है। लेकिन अगर आपको Gratuity Act लागू होता है तो आप उसमें क्या ले सकते हो, फ्रैक्शन अगर छः महीने से अधिक है, छः महीने भी है तो भी नहीं लेना है, अगर छः महीने से अधिक होगा तो आपको क्या लेना है, उसको एक साल कंसिडर करना है। तो ये आपका क्या है, Gratuity कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैंने बता दिया है। तो उसका तो thank you for watching my video.